केरला में जो कुछ भी एक प्रेग्नेंट हथनी के साथ हुआ, वो मुझे नहीं लगता कि कहीं भी कभी भी किसी के भी साथ होना चाहिए। देखिए, इंडिया में जो ये पेंडेमिक के दौरान एक आप कह सकते हैं कि इंसान कह रहे हैं कि हम पे ये हो गया, हम बाहर नहीं निकल सकते, ये बीमारी आ गई, ऐसा हो गया, वैसा हो गया। और दूसरी तरफ देखें तो इंसान इतना पागल हो गया है कि वो एक जानवर तक का नहीं छोड़ रहा। जानवर भी कैसा, हाथी जैसा। अगर आप हाथी को ज़रा सा भी जानते होंगे तो आपको पता है हाथी कभी भी किसी पे भी बेवसूल हमला नहीं करता। अगर आप हाथी के सामने जाओगे भी कुछ भी नहीं आपको हाथी करेगा, जब तक कि आप उसके साथ कुछ बुरा नहीं करोगे। और यहाँ तक कि अगर बात करें इस हाथी हथनी की, तो ये प्रेग्नेंट थी, एक गांव में गई, वहाँ पे ये सोच के गई कि कोई उसे कुछ खाने को दे देगा, लेकिन वहाँ से जब उसे खाने को दिया गया तो उसके अंदर काफ़ी ज़्यादा बॉम्ब्स भरे हुए थे और वो उसके मुंह के अंदर और उसके पेट के अंदर फट गए। और उसके बाद का जो नज़ारा है वो तो दिख देख भी नहीं हम सकते। न्यूज़ सुनी तो मेरा दिमाग हिल गया कि इंसान जो है कहाँ तक पागल हो गया है। अब वैसे ही पागल हो गया है, कभी भी कहीं भी कुछ भी खा लेता है, आगे नहीं देखता कौन सा जानवर है, किसी को भी उठा के पका के खा जाता है। लेकिन ये हाथी का जिसने भी मर्डर किया है, अभी तो गुस्से में तो यही निकल रहा है कि उसको तो फांसी देनी चाहिए और सबके सामने उसे एक बार लटका के बताना चाहिए कि उसने किया है तो क्या किया है। बात पे सेलिब्रिटीज़ ने भी रिएक्ट किया है। Akshaykumar ने लिखा है, maybe animals are less wild and humans less human. What happened with that elephant is heart breaking, inhuman and unacceptable. Strict action should be taken against the culprits. All life matters. फिर ShardhaKapoor लिखती है, how how can something like this happen? Do people not have hearts? My heart has shattered and broken. Perpetrators need to be punished in the strict way. PETA India और सीएमओ सीएमओ केरला को उन्होंने टैग किया है। ShardhaKapoor फिर लिखती है, we need strict laws against animal cruelty, it's high time, please sign this petition. तो यहाँ पे जानवरों के साथ एक तो बंद करके काफ़ी तो है जहाँ पे बंद करके रखा जाता है, फिर उनको लोग देखने के लिए आते हैं, वहाँ पे वो जानवर परेशान हुए पड़े बैठे होते हैं, उनको बाहर नहीं निकलने दिया जाता, खाने को उन्हें इतना दिया जाता है कि शेर शेर नहीं लगता, काफ़ी कमज़ोर वो हो चुके होते हैं उस पिंजरे में बैठे बैठे ही। बट ने भी ये कुछ फ़ोटोज़ शेयर की हैं, जैसा आप देख रहे होंगे स्क्रीन पे। तो इतने कहूँगा कि इंसान जो है दिन प्रतिदिन नीचे गिरता जा रहा है और उसे सुख सुविधा इतनी चाहिए कि एक ठंडी हवा का झोंका ना लगे, उसका कहीं पैर ना टेढ़ा हो जाए, कहीं उसे ज़्यादा भार ना उठाना पड़े। और दूसरी तरफ वो एनिमल्स के साथ जो कर रहा है वो इतना भयंकर है कि आप देखते भी डर जाओगे। तो यही कहूँगा, स्ट्रिक्ट लॉ बनना चाहिए। आजकल लोग जो है किसी को भी मारते हैं, उठाते हैं, खाते हैं और इसी तरह से ये जो है धड़ल्ले से बिजनेस चलता जा रहा है। यहाँ पे अगर Elephant की बात करें तो इसका क्या कसूर था जिसे पटाखे मुंह में घुसा के पेट में फट गई, इसके अंतड़ियाँ फट गई, उसके अंदर चिथड़े चिथड़े हो गए, उसका जो वो प्रेग्नेंट थी बच्चे मर गए।
तो ह्यूमन एक कहाँ जाता जा रहा है? एक ऐसी कंट्री जहाँ पे हम भगवान के समान देखते हैं एनिमल्स को, जहाँ पे Elephant को जो है श्री गणेश, आपको पता ही होगा श्री गणेश Elephant के उनके लगा है। तो जहाँ पे हम पूजते हैं जानवरों को, वहाँ पे ये सब चीज़ें देखने को मिल रही है। तो मुझे नहीं लगता कि अभी तक जिसने ये गंदा घिनौना काम किया उसको पकड़ने में कोई देरी होनी चाहिए थी, लेकिन अभी तक ऐसी कोई न्यूज़ ही नहीं आई है कि कौन किसने ये किया, कोई इन्वेस्टिगेशन आगे, कोई खबर ही उसकी नहीं पता चल रही है। सड़क पे देखे तो लोग कुत्ते को उनकी पूंछ से उठा के फेंकते हैं, बिल्लियों को मारते हैं, गायों को धक्का मार के चला जाते हैं, कोई ट्रक से कोई किसी से, Elephant को बम फोड़ देते हैं मुंह में ही। अब ये क्या है, ये क्या चल रहा है, समझ से बाहर है। अच्छा, आपको क्या कहना कमेंट बॉक्स में लिखें। धन्यवाद।